अंतर्राष्ट्रीय बाजार में अमेरिकी करेंसी डॉलर में आई गिरावट का असर कमोडिटी बाजार में तमाम commodities की कीमतों में देखने को मिल रहा है। सोने, चांदी और कच्चे तेल की कीमतों में तेजी है। घरेलू बाजार में सोने का भाव बासठ हज़ार रुपये के ऊपर चला गया, चांदी का भाव पिचहत्तर हज़ार रुपये प्रति किलो के ऊपर है। Brent Crude की कीमतें भी बढ़कर इक्यासी डॉलर के ऊपर चली गई। तेल उत्पादक देशों की तरफ से उत्पादन को लेकर लगाई गई पाबंदियों के बाद तेल की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है। डॉलर की बात करें तो इंडेक्स घटकर 102.5 के नीचे आ गया है, जो करीब तीन महीने का निचला स्तर है। सर, दो कमोडिटी पे बात करेंगे इंपॉर्टेंट, Gold और क्रूड। पहले बात Gold की, Gold में आउटलुक अब क्या दिखाई दे रहा है?
Gold में हम लोग लगातार बता रहे हैं कि Gold में तो बढ़ोतरी का ट्रेंड पहले से ही बना हुआ, पिछले एक साल से बना हुआ। इसमें चूंकि सरकार और सरकार के बैंक सबसे बड़े बायर हैं तो बाजार में Gold की डिमांड, ऑफिशियल डिमांड काफ़ी ज़्यादा है खरीद के तौर पर। अब क्या हुआ कि कुछ ताज़े आंकड़े आए, जैसे आंकड़ा एक आया कि अमेरिका में शायद ब्याज दरों में बढ़ोतरी की प्रक्रिया रुक सकती है और अब फेडरल रिजर्व ब्याज दरों में नई बढ़ोतरी नहीं करेगा, डॉलर इंडेक्स में कमी आ, कमी आई और इसका असर हमें हमको Gold के की डिमांड के तौर पर दिखाई दिया। लेकिन अगर फिर से ये परिस्थिति बदलती है अमेरिकी अर्थव्यवस्था के आंकड़े को लेकर तो इसमें बदलाव दिखाई देगा। पर जनरली सिक्योरिटी के तौर पर चूंकि दुनिया में महंगाई की अंतर्धारणा भी मजबूत है, दो जगह युद्ध चल रहे हैं, तो Gold की मांग बनी हुई है। पर Gold की मांग में एक स्ट्रक्चरल बदलाव हमें दुनिया में दिखता है कि 2020 से 2019 से पहले Gold की मैक्सिमम मांग, जो कि वर्ल्ड Gold काउंसिल की रिपोर्ट भी बताती है, मैक्सिमम मांग ज्वेलरी से, कंजम्पशन से निकलती थी, लेकिन अब Gold की बड़ी मांग ऑफिशियल स्तर पर निकल रही और ये डिमांड भारत के लिए बड़ी चुनौती है। हमने आपको बताया था एक moneycentral में कि भारत में पिछली तिमाही में रिकॉर्ड Gold का इंपोर्ट हुआ है, लगभग पिछले साल से दोगुना इंपोर्ट हुआ है। शुभम ने शुरुआत में बताया है कि मैरिज का के सीजन में, शादियों के सीजन में Gold की मांग इस आ, मांग स्तर पर बढ़ी है और मांग बढ़ इसके बावजूद जबकि Gold रिकॉर्ड ऊंचाई पर है, साठ हज़ार से ऊपर बासठ हज़ार के आसपास एमसीएक्स पर मिल रहा है। ये भी ये भी एक इस बात का सबूत है कि Gold को लेकर आने वाले समय में ट्रस्ट बढ़ता रहेगा। और अब कई सारे आउटलुक ऐसे आ रहे हैं जिनमें माना जा रहा है कि Gold की कीमतों में एक सेक्युलर बढ़ोतरी अगले कुछ सालों तक दिखाई दे सकती है।
सर, क्रूड की कीमतों में क्या रुख देख रहे हैं आप? लगातार अस्सी के ऊपर बना हुआ है क्रूड।
कच्चे तेल की कीमतें ओपेक देश अपने लेवल पर नियंत्रित कर रहे हैं। ओपेक देशों ने आ, की कोशिश तो 90 तक की थी, अभी 80 और 82 से ऊपर जा रहा है। अब एक चीज़ जो कच्चे तेल की कीमतों को लेकर थोड़ा बदलती आने वाले समय में दिखाई देगी कि चीन की अर्थव्यवस्था में जो गिरावट दिख रही है उसे देखकर ओपेक देश अपने आप को एडजस्ट कर रहे हैं। हालांकि ओपेक की जो पिछली बैठक थी वियना में पिछले सप्ताह, उसमें कोई फैसला नहीं हुआ, लेकिन माना जा रहा है कि सऊदी अरब एक तरफ एशियाई बाजारों के लिए कीमतों में थोड़ी कमी करेगा और दूसरी तरफ उत्पादन में कटौती को और ज़्यादा मजबूती से लागू करेगा।
दुबई में जलवायु परिवर्तन पर होने वाली बैठक में अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन के शामिल होने की संभावना नहीं है। White House की ओर से राष्ट्रपति जो बाइडेन का कार्यक्रम जारी किया गया है। White House के अनुसार गुरुवार को राष्ट्रपति जो बाइडेन White House में अंगोला के राष्ट्रपति जोआओ के साथ द्विपक्षीय बैठक करेंगे। सर, क्या होगा इस सम्मेलन में?
कोप की या जो आ, पूरी दुनिया में में जो इन्वायरमेंट की समिट है, जिसको कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ कहा जाता है, जिसकी 28वीं बैठक दुबई में होनी है, ये शायद दुनिया के सारे देशों की शर्मिंदगी की बैठक होने वाली है। हम शर्मिंदगी इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इस बैठक में दुनिया के जो देश पहुंचेंगे वो खुद से सवाल पूछेंगे कि उन्होंने आखिर पिछले पाँच सालों में, छः सालों में किया क्या। अगर आप पिछली बैठक देखें, 2015 से पेरिस के सम्मेलन से लेकर आज तक दुनिया ने पर्यावरण को सुधारने के लिए, ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन रोकने के लिए, कार्बन को रोकने के लिए, तापमान कम करने के लिए जो भी लक्ष्य तय किए वो सारे लक्ष्य बुरी तरह गिर गए। एक आंकड़ा सबसे महत्वपूर्ण है, समझना जरूरी है। यह तय किया था कि 2021-22 तक दुनिया के देश एमिशंस को, उत्सर्जन को, कार्बन के उत्सर्जन को 8% कम करेंगे, जबकि सच्चाई यह है कि वो 1.2% बढ़ गया, यानी जो कम करना था उससे ज़्यादा बढ़ गया। और इसकी वजह यह है कि इस स्थिति में कहाँ ये थी कि 2023 तक दुनिया में के, के तापमान को करीब डेढ़ से दो डिग्री कम किया जाएगा। अब आज की स्थिति यह है कि इस शताब्दी के अंत तक दुनिया में तीन फीसदी के आसपास टेम्परेचर में बढ़ोतरी होगी। अक्टूबर का महीना रिकॉर्ड गर्मी का था, ये साल रिकॉर्ड गर्मी का था। और अब जब कोप के बैठक में दुनिया के देश पहुंचेंगे तो उन्हें दुनिया के उन लोगों को जो पर्यावरण आपदा से बुरी तरह शिकार है, भारत उनमें सबसे प्रमुख देशों में से है। हमने कल आपको बताया कि सिक्किम ने 11,500 करोड़ रुपए रुपए का डैमरेज अपनी एक बांध परियोजना के लिए भी, नदी परियोजना के लिए मांगा। उनको उन दुनिया के उन देशों को ये दुनिया के राष्ट्राध्यक्ष क्या बताएंगे कि वो किस बात पर सहमत हुए थे और उन्होंने क्या किया और क्या दिया। बड़ी बड़ी योजनाएं, बड़े बड़े प्लान, बड़े बड़े भाषण होंगे, बहुत सारी चर्चाएं होंगी, पर यह देखना करीब से ज़रूरी होगा कि क्या कुछ कॉन्क्रीट कदम, कुछ ठोस कदम यहाँ से निकल कर आते हैं जो सख्ती से लागू किए जाएंगे। और इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि हम आपसे कहेंगे कि आप, हमने एक इकोनॉमिक में विस्तार से डिकार्बनाइजेशन पर बात की थी, यहाँ शायद कुछ सख्त फैसले होने की संभावना है जिसे दुनिया के देशों को अब लागू करना पड़ेगा, क्योंकि पानी नाक तक क्या, पानी सर तक आ गया है।